हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-12th Physics NCERT में Chapter-3 चल रहा है, जिसमें आज का टॉपिक है बच्चों विद्युत ऊर्जा और विद्युत शक्ति के बारे में। मतलब विद्युत ऊर्जा तो देखेंगे ही, Electrical Energy के बारे में, और बच्चों electrical power के बारे में देखेंगे। बहुत कुछ बेसिक यहाँ पे सीखने को मिलेगा। यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और 2 नंबर वाले क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसलिए आप लोग अंत तक देखिएगा। ज़्यादा समय नहीं लूंगा, लेकिन बच्चों थोड़ा सा डीप में लेकर चलना पड़ेगा, इसलिए थोड़ा आपको समझना भी पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। विद्युत ऊर्जा होता क्या है? जैसा कि बच्चों आपके पास मान लीजिए एक चालक है और चालक के सिरों के बीच विभवांतर लगाते हैं। ये आपके पास चालक है, ठीक है, ये चालक है और इनके सिरों के बीच विभवांतर लगाते हैं। विभवांतर लगाने के लिए एक छोटा सा बैटरी लगा देते हैं भाई, ये प्लस का है और ये माइनस का है। जैसे ही विभवांतर लगाते हैं तो विभव का अंतर होता है। क्या होता है? विभव का अंतर। तो यहाँ पर मान लीजिए विभव उच्च है और यहाँ पे निम्न है, विभव का अंतर है। तो भाई आवेश जो है इधर से इधर चलता है। जैसे ही मान लीजिए इसमें दोनों सिरों पर हम विभवांतर लगाते हैं तो आवेश का स्थानांतरण होता है। आवेश का स्थानांतरण मतलब मुक्त इलेक्ट्रॉन का प्रवाह है। तो ये जो मुक्त इलेक्ट्रॉन है बच्चों, धारा के विपरीत दिशा में चलता है, इधर चलेगा। मुक्त इलेक्ट्रॉन जो है इधर चलेगा, ठीक है, समझिएगा। अब ये जो मुक्त इलेक्ट्रॉन चलता है बच्चों, तो इसके सामने आता है धनावेश। क्या आता है? धनावेश। और इस धनावेश से टकराता है तो कुछ ना कुछ ऊर्जा लॉस होता है, कुछ ना कुछ ऊर्जा लॉस होता है, जिससे ये जो वायर है एक प्रकार से गर्म हो जाती है, ठीक है, मतलब वायर में ऊष्मा के रूप में ये स्थित हो जाती है। जब किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर लगाते हैं, ये चालक का एक सिरा है, ये दूसरा है, इनके बीच विभवांतर लगाते हैं, तो विभवांतर लगाते हैं तो ये क्लियर है कि जो आवेश है उच्च विभव से निम्न विभव की ओर चलता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन विद्युत क्षेत्र के विपरीत यानी धारा के विपरीत दिशा में, धारा इधर बह रही है तो उसके विपरीत दिशा में इलेक्ट्रॉन बहने लग जाता है, और ये इलेक्ट्रॉन बच्चों आने वाले सामने धनायन से टकराता है, ठीक है। अभी जब धनायन से टकराएगा तो कुछ ना कुछ इसका एनर्जी लॉस होगा, ठीक है, मतलब इलेक्ट्रॉनों द्वारा कुछ ना कुछ ऊर्जा खोई जाएगी, जो किस रूप में प्रकट होगा? ऊष्मा के रूप में प्रकट होगा। यही आपका विद्युत ऊर्जा कहला जाता है, ऊष्मा के रूप में प्रकट होता है बच्चों। यानी जैसे ही चालक के सिरों के बीच, जैसे ही चालक के सिरों के बीच विभवांतर लगाया जाता है तो विद्युत परिपथ में धारा बहने लग जाता है, ठीक है, परिपथ में धारा तो बहने लग जाता है जो, लेकिन इलेक्ट्रॉन जब विपरीत दिशा में चलते हैं तो सामने धनावेश से टकराते हैं। धाम सामने जो है, जैसे आपका इलेक्ट्रॉन इधर चला, जैसे इलेक्ट्रॉन का प्रवाह इधर हुआ तो भाई यहाँ पे धनावेश तो होगा, धनावेश से टकराएगा, वो ऊर्जा लॉस होगा, वही ऊर्जा ऊष्मा के रूप में प्रकट हो जाती है।
तो यदि हम विद्युत ऊर्जा की बात करें तो विद्युत ऊर्जा का मान जो है वो इलेक्ट्रॉनों के खोई गई ऊर्जा के ऊष्मा के बराबर होगा। मतलब जैसे मैं बात करता हूं कि इलेक्ट्रॉन सामने टकराता है, टकराता है तो भाई एनर्जी लॉस होता है, जिससे जो आपका चालक होगा उसमें ऊष्मा के रूप में वो संचित होगा और यही आपका ऊष्मा एक विद्युत ऊर्जा होती है बच्चों। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। मतलब जो क्षय होते, एक प्रकार से ये क्षय है, क्या है, क्षय है, एनर्जी लॉस है। ठीक है भाई, देखो हम आपसे जानते हैं कि भाई यदि बैटरी है उससे हम एनर्जी लेते हैं, एनर्जी क्या करते हैं, लेते हैं। जैसे एक छोटी सी बैटरी है, बल्ब लगा दिया हमने, अब बल्ब भाई वो तो ऊष्मा के रूप में बल्ब से ऊर्जा निकलती है ना, आप लोग देखते हैं बल्ब जलता है तो ऊष्मा के रूप में, ये कैसे संभव हो सकता है? जब आपका इलेक्ट्रॉन धनावेश टकराता है तो उससे एनर्जी निकलती है, वही एनर्जी आपको प्रकाश के रूप में दिखता है जो कि ऊष्मा का रूप हो जाता है। थोड़ा आप अपने माइंड में कंसेप्ट लगाओ ना कि भाई ये बल्ब कैसे दिख रहा है, ये कहीं ना कहीं से एनर्जी है, ऊर्जा है, तो ये कैसे संभव हो सका है? जैसे ही उनके सिरों के बीच विभवांतर लगाया जाता है तो चालक पर इलेक्ट्रॉन और धनायन दोनों टकराते हैं, फलस्वरूप ऊर्जा व्यय होती है, ऊष्मा के रूप में वो ऊर्जा होती है और वही ऊष्मा प्रकाश के रूप में हमको दिखाई दे जाता है। तो ये हो जाता है आपका विद्युत ऊर्जा। विद्युत ऊर्जा का कंसेप्ट आपने समझ लिया, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब मैं कहता हूं ये चालक का सिरा था, इनके बीच भी विभवांतर लगाया हमने, ठीक है, कितने समय तक, टी समय तक, तब धारा कितना बहा, आई। तब भाई मैं आपसे कह दूंगी कि इसमें आवेश कितना बह रहा है, तो आवेश टी सेकंड में आवेश आपसे पूछा जाए तो आवेश बराबर होता है धारा गुणे समय, आई गुणे टी। ठीक है, अब एक चीज और है कि भाई ये जो इलेक्ट्रॉन है यहां से यहां तक गया होगा, आवेश यहां से यहां तक गया होगा, तो क्यू आवेश को एक सिरे से दूसरे सिरे तक ले जाने में कार्य कितना करना पड़ता है, तो वो कार्य का फार्मूला होता है बच्चों W बराबर Q इंटू we. ये आपको कैसे मिल गया सर? देखो इसका फार्मूला मैंने विभवांतर से निकाला। विभवांतर क्या है, आवेश को ले जाने में किया गया कार्य। तो यहां से मैं W का मान निकाल सकता हूं और इस पे जब Q का मान रखिए तो जो W है ये कार्य ही ऊर्जा है, सबको पता है ना, कार्य ही ऊर्जा है, I हो जाएगा, है ना, और आपका फिर V हो जाएगा बच्चों और T हो जाएगा, एक समीकरण दे देंगे। ये आपका एक ऊर्जा है, ये क्या है, एक ऊर्जा है, कार्य ही ऊर्जा है, इसलिए आपका ये ऊर्जा हो गया। लेकिन हमने पढ़ा है ओम के नियम से कि V बराबर I R होता है सर, तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे तो कितना हो जाएगा, I गुणे I R और टी है बच्चों, तो कुल मिलाकर के W बराबर आई स्क्वायर आर टी हो गया। ये भी आपका क्या है, कार्य है, आवेश को ले जाने में किया गया कार्य है और कार्य ही ऊर्जा है। कार्य ही क्या है बच्चों, ऊर्जा है। तो आई स्क्वायर आर टी ये भी हो गया। किंतु इसी से हम यदि आपसे कह दें कि आई बराबर क्या होता है, V बटा आर भी होता है सर, इसी से तो जब यहां पे रखेंगे तो कितना हो जाएगा, we square बटा आर स्क्वायर आर टी, एक आर से आर कैंसिल, तो V square upon R T, ये भी आपका क्या है, कार्य है और कार्य ही क्या है, ऊर्जा है। ठीक है, तो विद्युत ऊर्जा क्या होता है कि यदि चालक के सिरों के बीच विभवांतर लगाते हैं तो विद्युत धारा को विद्युत परिपथ में चलाने के लिए विद्युत स्रोत द्वारा कार्य किया जाता है। यह कार्य ही तार में ऊष्मा के रूप में प्रकट हो जाता है, यही आपका एक ऊर्जा हो जाता है। यदि हम टी समय तक धारा बहाते हैं तो आवेश कितना बहेगा, आवेश बराबर होता है धारा गुणे समय। स्क्रीनशॉट लेते चलना। क्यू आवेश को एक सिरे से दूसरे सिरे तक ले जाने में किया गया कार्य W बराबर क्यू भी हो जाता है। मैंने आपको विभवांतर की परिभाषा से बता ही दिया है। क्यू का मान रखूंगा आई यहाँ पे, तो I T V हो जाएगा बच्चों, या आई वी टी हो जाएगा। फिर आपने पढ़ा है ओम का नियम कि V बराबर I R होता है, V का मान यहाँ पे रख देंगे तो आई स्क्वायर आर टी हो जाएगा। फिर भी आपने पढ़ा है आई बराबर V बटा आर भी होता है, तो फिर इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो ये रूप हो जाता है। मतलब ये जो किया गया कार्य, आवेश को ले जाने में किया गया कार्य, यही आपका ऊष्मा हो जाता है, यही आपका विद्युत ऊर्जा के रूप में प्रकट होता है बच्चों। जिसको हम कह सकते हैं कि H बराबर V I T, H बराबर I square R T, H बराबर V square T upon R, ये तीनों के तीनों उत्पन्न ऊष्मा है, यही आपका विद्युत ऊर्जा है, Electric Energy है, Electrical Energy है, विद्युत ऊर्जा है। समझ में आया? मैंने आपको यह समझाया कि चालक के तारों के बीच, सिरों के बीच, यानी सिरों पर विभवांतर लगाते हैं तो भाई साहब धारा बहती है, धारा बहती मतलब इलेक्ट्रॉन विपरीत दिशा में चलता है, इलेक्ट्रॉन चलता है मतलब धन आवेश से टकराता है, और जैसे टकराता है तो एनर्जी लॉस होती है, वही ऊर्जा जो है एक ऊष्मा के रूप में प्रकट होता है, वही आपका विद्युत ऊर्जा कहला जाता है। और आगे हम बात करते हैं विद्युत शक्ति। शक्ति मतलब क्या होता है, पावर क्या है, समय के साथ कितना ऊर्जा क्षय हो रहा है, विद्युत परिपथ में ऊर्जा क्षय होने की दर, यानी कितना कार्य समय के साथ कितना कार्य किया जा रहा है, वो उसका विद्युत शक्ति कहला जाता है। एक सिंपल सा छोटा सा परिभाषा है भाई कि विद्युत परिपथ हमने बनाया था, उसमें समय के साथ ये पावर क्या कहता है कि समय के साथ कितना कार्य किया जाता है वो आपका विद्युत शक्ति होता है। और विद्युत शक्ति का मात्रक होता है वाट, ज्यादा कुछ है ही नहीं है। किसी परिपथ में ऊर्जा क्षय की दर, यानी समय के साथ कितना ऊर्जा क्षय हो रहा है वो उसका विद्युत शक्ति है। यानी किसी विद्युत परिपथ में धारा प्रवाहित करने पर कार्य होने की जो दर है, भाई कार्य होगा वही कार्य ऊष्मा के रूप में होगा, वही आपका क्षय है। ठीक है, तो P बराबर W अपॉन T लिख सकते हैं। अब यहां पर यदि कार्य एक जूल हो और समय एक सेकंड हो, यानी एक सेकंड में एक जूल कार्य किया जाए तो जो आपका पावर है, शक्ति जो है वो एक वाट के बराबर होता है। यानी एक आप यहाँ पे परिभाषा लिख सकते हैं, यदि किसी परिपथ में एक जूल प्रति सेकंड की दर से ऊर्जा क्षय हो रही हो, एक जूल प्रति सेकंड मतलब एक सेकंड है ना, यहाँ भी एक रख दो, यानी एक जूल जो है ऊर्जा क्षय हो रहा हो एक सेकंड में, तो उस परिपथ का जो शक्ति है बच्चों वो एक वाट के बराबर हो जाता है। पहले तो आप इलेक्ट्रिक पावर के बारे में थोड़ा समझ लो भाई, परिभाषा यदि आपसे नहीं बन रहा तो फिर फार्मूला हम किसी तरीके से लिखेंगे, आपको समझ में नहीं आया कि किसी परिपथ में ऊर्जा क्षय होने की दर, समय के साथ कितना ऊर्जा लॉस होता है। आपको बताया ना कि कितना ज्यादा एक इकाई समय में कितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन धनायन से टकराया, जितना ज्यादा टक्कर मारेगा इलेक्ट्रॉन से ऊर्जा उतना ही ज्यादा उत्सर्जित होगा, जो ऊष्मा के रूप में संचित होगा। वही ऊर्जा आपका बच्चों एक प्रकार से समय के साथ शक्ति को रिप्रेजेंट करता है। भाई समय के साथ कितना दर हो रहा है, उसका पावर है, क्षमता है कि एक घंटे में इतना एनर्जी दे रहा है, दो घंटे में इतना, तीन घंटे में इतना, एक फिक्स समय में कि इकाई समय में एक सेकेंड में इतना एनर्जी दे रहा है। ठीक है, ये चीज हो जाता है बच्चों विद्युत शक्ति, यानी किसी विद्युत परिपथ में ऊर्जा क्षय होने की दर को विद्युत शक्ति कहते हैं। ठीक है, किसी विद्युत परिपथ में धारा प्रवाहित करने के, आ, करने पर कार्य होने की दर को विद्युत शक्ति कहते हैं, वही कहलाता है पावर। पी से रिप्रेजेंट करते हैं। शक्ति पी बराबर डब्ल्यू अपॉन टी, समय के साथ कितना कार्य हो रहा है, समय के साथ कितना कार्य होने की दर हो रही है, ऊर्जा क्षय कितना हो रहा है, क्योंकि ऊर्जा क्षय ही आपका कार्य है। मैंने आपको डब्ल्यू बराबर निकाला और यही जो कार्य है बच्चों ऊर्जा या ऊष्मा है। ठीक है, कार्य ही क्या है, ऊर्जा या ऊष्मा है, इसलिए आपको परेशान होने की जरूरत है नहीं। अब यह कहा गया कि यदि मान लीजिए इकाई समय में एक जूल कार्य किया जा रहा है या एक जूल ऊर्जा क्षय हो रही है, तब उसकी जो शक्ति है, जो पावर है, वो एक वाट के बराबर हो जाता है। जो शक्ति पावर है बच्चों वो एक वाट के बराबर हो जाता है। ध्यान रखिएगा, ये बोला रहा मैं कि भाई इकाई समय में एक जूल कार्य किया जा रहा, उत्पन्न ऊष्मा हो रही है, तो फिर वहां पर जो कार्य पावर है वो एक वाट के बराबर हो जाता है। ठीक है, एक परिभाषा ये हो गया। क्योंकि P बराबर आपने क्या पढ़ा, W अपान टी, यही तो पढ़ा, और आपने W बराबर अभी पढ़ा था क्या होता है, वी आई टी, ये होता है। जब इस पे वैल्यू पुट करेंगे बच्चों तो P बराबर कितना हो जाएगा, V I T upon T, T से T cancel हो जाएगा तो P बराबर वी आई हो गया। P बराबर क्या हो गया, वी आई हो गया। देख लो जरा, ये P बराबर क्या हो गया, वी आई हो गया। P बराबर क्या हो गया, वी आई हो गया। अब इससे एक फार्मूला निकाल सकते हैं कि यदि विद्युत शक्ति एक वाट कब कहलाएगी, विद्युत शक्ति एक वाट कब कहलाएगी, जब भाई एक वोल्ट का विभवांतर लगा दें, V बराबर एक वोल्ट, यानी किसी चालक के सिरों के बीच एक वोल्ट का विभवांतर लगाएं और उसमें धारा का मान एक एम्पियर हो जाए, धारा बहने वाली धारा का मान कितना हो जाए बच्चों, एक एम्पियर हो जाए। हमने क्या कहा, यदि चालक के सिरों के बीच एक वोल्ट का विभवांतर लगाया जाए तो उसमें बहने वाली जो धारा है वो एक एम्पियर हो जाए, तब बच्चों जो पावर है वो एक वाट कहलाता है। आपकी बुक में कई सारे फार्मूले दिए रहते हैं, कई सारे मान दिए रहते हैं, लेकिन हमारा मुद्दा वही है कि केवल हम लिमिट में समझाते हैं भाई, ज़्यादा लंबा चौड़ा खींचने की जरूरत नहीं पड़ती है। अब देखो ना, मैं इस फार्मूला से एक और परिभाषा बनाया कि भाई यदि V बराबर एक वोल्ट हो, मतलब चालक के सिरों के बीच लगाया गया विभवांतर एक वोल्ट और उस वोल्ट से एक एम्पियर की धारा बह रही हो बच्चों, तो आपका जो पावर है वो एक वाट के बराबर हो जाता है। कोई दिक्कत नहीं है, पूरा लिखकर समझाया जाता है कि यदि किसी विद्युत परिपथ में V वोल्ट विभवांतर पा आई एम्पियर धारा हो बच्चों, तो W बराबर वी आई टी आपने पढ़ाई है, W का मान रखेंगे यहाँ पे तो वी आई टी रखेंगे, T से T कट जाएगा, P बराबर वी आई हो जाएगा। यानी पावर यदि एक वोल्ट कब होगा, ये पावर नहीं है, V है बच्चों, वोल्ट है, है ना। विभवांतर एक वोल्ट हो तो यदि एम्पियर एक एम्पियर धारा बह रही हो, कहने का मतलब यहाँ पर इस समीकरण से देखो कि चालक के सिरों के बीच लगाया गया विभवांतर एक वोल्ट हो और धारा उसमें एक एम्पियर बहे, तब जो शक्ति है वो एक वाट कहलाती है। यानी किसी परिपथ की विद्युत शक्ति एक वाट कब कहलाएगी बच्चों, जब एक वोल्ट के नियत विभवांतर पर उसमें एक एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही होती है, तब वो आपका क्या कहलाता है, एक वाट कहलाता है। मतलब दो परिभाषा आपने पढ़ लिया कि किसी परिपथ में एक जूल प्रति सेकंड से ऊर्जा क्षय हो, है ना, यानी एक सेकंड में एक जूल कार्य किया जाए तो वो आपका एक वाट कहलाता है। और यहाँ पर दूसरा परिभाषा ये कि यदि किसी चालक के सिरों के बीच एक वोल्ट का विभवांतर लगाएं और उसमें बहने वाली धारा एक एम्पियर हो, तब पर भी उसका जो शक्ति वो एक वाट कहलाता है। कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि एक किलो वाट बराबर दस घाते तीन वाट होता है, एक मेगा वाट बराबर दस घाते छह वाट होता है, एक अश्व शक्ति बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है बच्चों, सात सौ छियालीस वाट, सात सौ छियालीस वाट। एक किलो वाट घंटा कितना होता है, तीन दशमलव छह गुणे दस घाते तीन दशमलव छह गुणे दस घाते छह जूल। एक किलो वाट घंटा मतलब एक किलो के डब्ल्यू एच, एक किलो वाट घंटा, किलो वाट आवर जिसे बोलेंगे, तीन दशमलव छह गुणे दस घाते छह जूल। क्या होता है बच्चों, तीन दशमलव छह गुणे दस घाते छह जूल होता है। एक किलो वाट घंटा बराबर होता है तीन दशमलव छह गुणे दस घाते छह जूल हो जाता है। यूनिट की संख्या कैसे निकाली जाती है बच्चों, तो वाट गुणे घंटा गुणे दिन, मतलब वाट कितना खपत हो रहा है, कितने घंटे खपत हो रहे हैं और कितने दिन, ठीक है, मतलब कुल मिलाकर के कुल घंटे हो जाएगा कि एक दिन में कुल कितने घंटे हो रहे हैं। तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं, वोल्ट एम्पियर और घंटा का गुणा करके एक हजार का भाग दे देंगे बच्चों। तो इस तरीके से आप यूनिट की संख्या भी निकाल सकते हैं। ओके, फिलहाल हमें आज छोटा सा टॉपिक आपको समझाना था, इसलिए ज़्यादा लंबा खींचते नहीं। इसी को चाहते बच्चों तो एक डेढ़ घंटे भी हम खींच सकते थे, लेकिन जो आपके सिलेबस है जितना आपके इस काम का है उतना मैं कराऊंगा, बाकी ज़्यादा जरूरत है नहीं। तो इसका फार्मूला जरूर लिख लेना, यूनिट की संख्या कैसे निकाली जाती है, कितना वोल्ट या कितना बाट खपत हो रहा है और कितने घंटे, कितने घंटे टोटल, कितना बाट खपत हो रहा है, कितने घंटे, और उसमें 1000 का भाग दे देना। यदि धारा पता है तो फिर वोल्ट पता होना चाहिए, कितना वोल्टेज है, कितना एम्पियर धारा बह रहा है और कितने घंटे, क्योंकि वोल्ट और एम्पियर का गुणा करेंगे तो आपका वाट ही निकल कर आता है। ठीक है, ओके। स्क्रीनशॉट लेना है बच्चों किसी को, चलो समय दे देता हूं। और जिसको नोट्स लेना है तो पर्सनल नंबर तो पता ही होगा मेरा, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, ये मेरा पर्सनल नंबर है, nine six eight five two nine nine one four nine. इस पर आप कांटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं, प्रॉपर रूप से तैयारी कर सकते हैं। फिर इसके बाद विद्युत शक्ति के बारे में समझा दिया, दो परिभाषा है जो आप लोग आसानी से कर लिए होंगे। नोट्स के लिए नंबर दिया हूं बच्चों, जरूर नोट्स लें, प्रॉपर रूप से तैयारी करें। छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास ये मेरा पर्सनल नंबर है, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ओके, फिलहाल अभी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ बच्चों। जय हिंद, वंदे मातरम। ये लास्ट में फार्मूला है कि बाट कितना है और कुल घंटे। यदि बाट आपको नहीं पता तो वोल्ट एम्पियर पता होना चाहिए, कितना वोल्ट है और कितना एम्पियर है और कितने घंटे चल रहा है। फिर यूनिट की संख्या आप निकाल सकते हो।